सो गाइज़ एक वीडियो के लिए करनी पड़ती है बहुत सारी तैयारी।
गाइज़ आज के वीडियो में हमारे बर्ड्स के आंखों की रोशनी करेंगे हम तेज।
तो चलिए फटाफट से कॉलोनी के अंदर चलते हैं बर्तन लेकर।
तो ये रही गाजर जिससे होगी इनकी आंखों की रोशनी तेज, और ये है चुकंदर। आज सुबह सुबह से जो भी मैं अपने बर्ड्स को खाने को प्रोवाइड करता हूँ आप सभी को बताता हूँ।
आज वो सब कुछ दिखाएंगे आपको सुबह सुबह से जो हमें करना पड़ता है कॉलोनी के अंदर आकर। तो ये हो गई सफाई भी चालू, करते हैं सफाई और फिर बनाते हैं वीडियो। यहाँ पर लाल होना स्टार्ट हो गई है जो।
सो हेलो दोस्तों, मैं हूं रोहित गुप्ता भोपाल से और वेलकम करता हूं आपका आपके और हमारे इस YouTube channel Bhopali birds lovers में। दोस्तों जी हाँ दोस्तों, आ, हमारे बर्ड्स को हम कुछ ना कुछ नया खाने को देते रहते हैं। तो आ, आज सुबह सुबह से, वैसे देखिए हर रोज़ सुबह सुबह मैं कुछ ना कुछ नया नया खाने को इन्हें देता हूँ। तो आज जो हम प्रोवाइड करने वाले हैं दोस्तों, मेरे हाथ में दिख रहा होगा आपको गाजर और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा थाली के अंदर रखा हुआ है चुकंदर। इसको आप लोग क्या बोलते हैं आप बताइएगा दोस्तों। ये हमारे यहाँ वैसे बेसिकली इसे चुकंदर बोलते हैं, पर आपके यहाँ इसे क्या बोलते हैं बताइएगा। और ये रही दोस्तों गाजर। तो फटाफट से अब इसको प्रोवाइड कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि देखिए दोस्तों हमारे बर्ड्स को अगर हम टुकड़े वगैरह करके देंगे तो वो उस हिसाब से खा नहीं पाएंगे या गिर जाता है उनसे। तो ये छिलके जो हम इस तरह के करेंगे ना, ये देखिए छिलके, तो इस तरह से जो छिलके हम अगर छिलनी से छील लेंगे, ये रखिए छिलनी, इससे जब हम छिलके छील के देंगे इन्हें तो होगा दोस्तों ये कि जब इसे ये खाएंगे तो बेटर तरीके से खा पाएंगे। तो ये रही गाजर, इससे करेंगे हम हमारे बर्ड्स के आंखों की रोशनी तेज। <laughs> जोक सपाट, वैसे तो इससे विटामिन ए बहुत अच्छा होता है दोस्तों, जिससे कि आंखों की रोशनी वाकई में तेज़ होती है। तो हमारे बर्ड्स को उनके अंडे अंधेरे में भी दिखेंगे, <laughs> ऐसा कुछ भी नहीं है। बस वो तो मैं आपको दोस्तों बस इसलिए बता रहा हूँ कि ये गाजर जो होती है ये हमारे बर्ड्स के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल चीज़ है। अभी ये देखिए इस मौसम में जो गाजर का कलर आता है वो इस तरह का कुछ आता है, ये देख सकते हैं आप। और अभी जब बाद में इन्हें हम प्रोवाइड करेंगे जो मौसम वाली गाजर आती है वो थोड़ी सी आप देख सकते हैं किस कलर की आती है, मतलब ये चुकंदर जो जिस कलर का होता है रेडिश कलर की गाजर आती है, और अभी ये ऑरेंज कलर की, मतलब भगवा कलर की ये गाजर है। तो फटाफट से हम इस गाजर को पूरा छील लेते हैं और साथ ही साथ दोस्तों ये जो चुकंदर बगल में रखा हुआ है इससे बढ़ाएंगे हम अपने बर्ड्स के शरीर में खून। ऐसा कहा जाता है कि चुकंदर खाने से खून बढ़ता है। अब देखते हैं हमारे बर्ड्स के शरीर का कितना बढ़ता है। अभी आप देखिएगा जब मैंने प्रोवाइड करूंगा तो इनका पूरा मुंह जो है यहाँ पर लाल होने वाला है हमारे बर्ड्स का। कुछ बर्ड्स उधर ऊपर भी हैं, तो अभी मैं आपको वो भी दिखाता हूँ दोस्तों। फटाफट से पहले हम गाजर को छील लेते हैं और साथ ही साथ चुकंदर को भी छील लेते हैं। गाइस आपको पूरी गाजर और पूरा चुकंदर छील के छिलके छिलके ही निकालना है इनके, क्योंकि इसको बेटर तरीके से खा पाएंगे दोस्तों। देख लीजिए ये कुछ, अब कई लोग कहेंगे कि ये छिलके हैं, इन्हें हम छिलकों को प्रोवाइड कर रहे हैं। ये छिलके नहीं है, गाजर ही है, बस हमने इसके पीस नहीं करें, इसको छील लिया है पूरा। अब फटाफट से चुकंदर को भी गाइस छील लिया जाए। तो यहाँ पर हमारा ये चुकंदर है, इसके भी बड़े बड़े छिलके हमें निकालने हैं दोस्तों। ये देखिए कुछ इस तरह के रेड रेड कलर के छिलके निकलेंगे और ये एकदम ऐसा लगेगा जब ये खाएंगे तो कि इनके चोंच से जो है ब्लड आ रहा है या इन्होंने किसी को मार दिया है, इस टाइप से इनका चोंच पूरी रेडिश रेडिश सी हो जाएगी। देखिएगा आप जब ये खाएंगे इसे तो।
तो ये इनके बड़े बड़े छिलके चुकंदर के भी हम निकाल ले रहेंगे गाइस और उसके बाद इनको प्रोवाइड करते हैं और आपको दिखाते हैं कि ये किस तरह से इसको खाते हैं और इसके फ़ायदे क्या क्या हमारे बर्ड्स को होने वाले हैं, वो सब कुछ भी दिखाएँगे। यहाँ पर ये बगल में हमारे छोटे छोटे बर्तन रखे हुए हैं जिसके अंदर हम इन्हें प्रोवाइड करने वाले हैं ये सब कुछ। तो फटाफट से पूरी तैयारी कर लेते हैं और उसके बाद आपको पूरा वीडियो दिखाते हैं दोस्तों। आप देख सकते हैं दोस्तों, मैं यहाँ पर छील रहा हूँ और ये कुछ बर्ड जो है बगल में उतर कर यहाँ पर आ गए हैं और बिल्कुल तैयारी से हैं कि हम इन्हें फटाफट से ये फूड प्रोवाइड करें और ये इसे खाना स्टार्ट कर दें। तो गाइज़ आप देख सकते हैं थाली में हमने यहाँ पर ये चुकंदर को भी छील लिया है और छीलते छीलते मेरे हाथों की कंडीशन भी देख सकते हैं आप, ये कुछ इस तरह से लाल लाल हो गई है। ये खून नहीं है, ये केवल चुकंदर का कलर जो है वो निकल गया है। तो चुकंदर को आपकी सिटी में क्या बोलते हैं आप ये ज़रूर से बताइएगा कमेंट करके दोस्तों। और आज का वीडियो आपको कैसा लग रहा है ये भी कमेंट कर दीजिएगा। चलिए फटाफट से इसको जो है दोस्तों प्रोवाइड करते हैं हमारे बर्ड्स को इन प्लेटों के अंदर निकाल कर और किस तरह से हमारे बर्ड इसको खा रहे हैं वो सब कुछ आपको दिखाते हैं।
सो गाइज़ ये रही तैयारी हमारे बर्ड्स को हमारा जो है फ़ूड आज का देने की। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता होगा कि मैंने आपको शुरू में ही बता दिया कि हम अपने बर्ड्स को कुछ ना कुछ नया खाने को देते हैं। तैयारी देखिए किस तरह से करी जाती है। यहाँ पर ये दाने पानी के बर्तन बिल्कुल साफ़ करके भर लिए हैं, इनके अंदर गुलाबी गुलाबी आपको दिख रहा होगा। तो ये हमने दोस्तों यहाँ पर इसको इसके अंदर मतलब इस पानी के अंदर मिला दी है ये कैल्सी। तो ये है दोस्तों कैल्शियम, और कैल्शियम आज हम प्रोवाइड करने वाले हैं। साथ ही साथ यहाँ पर ये फूड आप देख सकते हैं, ये कुछ फूड हम अपने बर्ड्स को भी प्रोवाइड करने वाले हैं। तो ये रहा चुकंदर, ये रहे हमारे वही गाजर के छिलके जो हमने कि छील के बिल्कुल इसको स्लाइस के रूप में कर लिए हैं। दाना पानी सबका बाहर निकाल के रख दिया। देखिए इस तरह से प्रोवाइड करना है, किसी के पास भी दाना पानी नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर दाना पानी होगा मतलब पानी देना है ओनली, पर दाना प्रोवाइड नहीं करना है। दाना होगा तो फिर ये चीज़ नहीं खाएंगे, आप लोग कहेंगे कि सर वो तो खा नहीं रहे। और ये रहे हमारे बर्तन, यहाँ पर दाना भी बिल्कुल फूक कर रेडी कर कर रख लिया है। जैसे ही ये खाकर फिनिश करेंगे तो तुरंत हम फिर इनको दाना प्रोवाइड कर देंगे। तो दाना भी हमने यहाँ पर शीट मिक्स बनाकर रख लिया अपना साइड में सभी बर्तन के अंदर। और यहाँ पर पूरे केजेस देख सकते हैं आप खाली हैं, सभी बर्ड्स के पास, किसी के पास भी आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ भी खाने को नहीं है। तो फटाफट से ये यहाँ पर जो हमारा फूड रखा हुआ है ये बिल्कुल इस प्लेट में लगा लेते हैं दोस्तों, ये देख सकते हैं आप। तो सभी प्लेटों में इस तरह से मैं भी लगा लेता हूँ यहाँ पर, और आपको फिर एंड में दिखाता हूँ कि किस तरह से हम जैसे ही प्रोवाइड करेंगे हमारे बर्ड्स को। क्योंकि दोस्तों देखिए एक ही हाथ से यहाँ पर वीडियो शूट करना पड़ता है और एक ही हाथ से तैयारी करनी पड़ती है, तो थोड़ी सी मेहनत हो जाती है। तो इस मेहनत के लिए ज़रूर से एक लाइक ज़रूर करिएगा दोस्तों, आपका लाइक से मोटिवेशन मिलता है और फिर लगता है कि वीडियो और आपके लिए अच्छे अच्छे लाए जाएँ, क्योंकि अगर आप लाइक करते हैं कमेंट करते हैं तो मुझे भी थोड़ा सा अच्छा लगता है, तो उस हिसाब से फिर मैं और भी अच्छे अच्छे वीडियो आप सभी के लिए लाता रहता हूँ। तो ये सभी यहाँ पर अभी मैं लगा लेता हूँ और उसके बाद इनको प्रोवाइड करते हुए भी आपको दिखाता हूँ, और उसके बाद ये किस तरह से कितने जल्दी इसको खाना स्टार्ट करेंगे ये सभी कुछ आपको यहाँ पर दिखाता हूँ दोस्तों, पानी और ये सब कुछ प्रोवाइड करने के बाद। गाइज हो चुकी है पूरी तैयारी, यहाँ पर रख चुका है हमारा पूरा फूड और गुलाबी गुलाबी पानी भी यहाँ पर रेडी है। अब सब कुछ अंदर देने का समय आ चुका है, तो आप ही के सामने दोस्तों एक एक पिंजरे को मैं खोलता जाता हूँ और आप ही के सामने देख सकते हैं यहाँ पर मैं रख कर आपको दिखाता हूँ कि हमारे बर्ड जो है कितने जल्दी जल्दी इसको खाना स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर हमारी ये चली गई सॉफ्ट फूड की प्लेट, या फिर ग्रीन फ़ूड इसे नहीं बोल सकते, तो रेड फ़ूड है दोस्तों। और आज रेड रेड पानी भी है, तो सब कुछ आज रेड रेड हो रखा है। रेड दिवस बना दिया हम लोगों ने इनका। तो ये देखिए, ये यहाँ पर रख दिया हमने दाना और ये रख दिया पानी। पानी में भी मेडिसिन है और जो हमारा दाना या फिर ये बोल सकते हैं ये फूड है, फूड भी बड़ा ही ज़बरदस्त क्वालिटी का है। तो फटाफट से सभी को प्रोवाइड करते हैं दोस्तों और उसके बाद हमारे बर्ड्स जो है कितनी तेज़ी से इसको खाएंगे या फिर कितनी तेज़ी से इसके ऊपर अटैक करेंगे, सब कुछ आपके सामने ही होगा गाइस। काफ़ी दोस्तों के मन में यही डाउट होता है कि सर हमारे बर्ड जो है वो इसे खा रहे हैं, कई लोग बोलते हैं नहीं खा रहे हैं। तो ये सब कुछ आज आपके सामने क्लियर हो जाएगा। अगर मेरे बर्ड खा रहे हैं तो दोस्तों आपके बर्ड भी डेफिनेटली खाएंगे। तो मैं फटाफट से सभी कुछ प्रोवाइड कर दे रहा हूँ क्योंकि एक हाथ से सब कुछ पॉसिबल नहीं हो पा रहा, तो इन्हें प्रोवाइड करके और फिर एकदम से वीडियो ऑन करके आपको दिखाता हूँ कि क्या रिएक्शन हमारे बर्ड्स का है। सो गाइस देख सकते हैं आप, हमने ये यहाँ पर हमारा फूड प्रोवाइड कर दिया और अभी देख सकते हैं एक भी बर्ड जो है वो नीचे या फिर बताऊँ फूड के पास आने को तैयार नहीं है। ये देखिए, ये बर्ड तो जाने को तैयार है पर थोड़ा थोड़ा डर रहा है कि किस तरह का फूड है, क्योंकि इनको काफ़ी काफ़ी दिनों में दोस्तों हम ये जो है चुकंदर और गाजर वगैरह देते हैं। तो देख लीजिए आप यहाँ पर अभी ये जो है तहकीकात चल रही है कि किस तरह से इसको खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए, क्या नई चीज़ है। तो देखिए थोड़ा थोड़ा टेस्ट कर रहे हैं यहाँ पर बर्ड उतर के और उसके बाद जो है उसे खाना स्टार्ट करेंगे। अब मैंने ये छिलके के रूप में इसलिए दिया दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि मैं इसे काट कर भी दे सकता था। जी हाँ दोस्तों, काट कर भी दे सकता था, पर मैंने इसको छील कर इसलिए दिया है कि ये पिंजरे देख सकते हैं आप, पिंजरों में हम ब्रीडिंग ले रहे हैं। अगर हम कॉलोनी में ब्रीडिंग ले रहे होते तो हम इसे टुकड़े के रूप में काट के दे देते तो ये उसे खा लेते दोस्तों। अभी ये यहाँ पर अगर हम टुकड़े रखेंगे तो ये नीचे गिर जाते हैं यहाँ से और फिर इसे बर्ड जो है प्रॉपरली खा नहीं पाते हैं। तो ये देख सकते हैं चुकंदर हमने पूरे ही केजेस में प्रोवाइड कर दिया और ये बर्ड देखिए जो तहकीकात कर रहा था, इसने यहाँ पर अब थोड़ा थोड़ा इसे खाना स्टार्ट कर दिया है। थोड़ी देर के बाद इनकी जो चोंच है वो पूरी तरह से लाल हो जाने वाली है दोस्तों, ये गारंटी है, क्योंकि ये जो है चुकंदर, इससे पूरी चोंचें वगैरह इनकी लाल हो जाती हैं और फिर ऐसा लगता है इन्होंने कुछ खा लिया जिससे कि या फिर किसी को मार दिया, खून वगैरह निकल आया। ये देखिए यहाँ पर ये फीमेल बाहर आ गई है और काफ़ी शौक से इसको खाना स्टार्ट इसने कर दिया है। बाकी के बर्ड जो है वो देख रहे हैं कि ये किस तरह से खा रहे हैं, नहीं खा रहे हैं। तो थोड़ा सा मैं भी पास हूँ, हो सकता है इस कारण से वीडियो बनाने के तौर पर मैं पास आ गया हूँ, तो इस कारण भी बर्ड जो है नहीं उतर रहे हैं। तो अभी थोड़ी सी देर के अंदर दोस्तों जैसे ही हम यहाँ से हटेंगे तो ये इसको खाना स्टार्ट कर देंगे। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपके बर्ड्स के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद चीज़ है दोस्तों, तो अपने बर्ड्स को वीक में कम से कम एक बार तक कैसे प्रोवाइड करें। ये देखिए इसकी चोंच ये जो है यहाँ पर लाल होना स्टार्ट हो गई है, जो कि मैंने आपको बताया था कि ये इसको जब खाएगी तो इसकी चोंच ऐसी हो जाएगी जैसे इसने किसी का खून कर दिया हो। मतलब कि जो है हम यहाँ पर डिटेक्टिव बन सकते हैं और पता कर सकते हैं कि किसने किसका खून किया। तो ये देखिए यहाँ पर दोस्तों, ये गाजर भी खा रही है, ये गाजर खाया इसने साथ में और इसके साथ में ये जो है चुकंदर को भी खा रही है। तो आप सोच सकते हैं कि कितना ज़्यादा ये इन बर्ड्स को पसंद आने वाली चीज़ है। ये यहाँ पर भी देखिए ये खाना स्टार्ट हो गया है बर्ड। तो गाइज़ आप भी अपने बर्ड्स को ये प्रोवाइड करिए, कौन पहले से प्रोवाइड कर रहा था वो मुझे ज़रूर से बताइएगा और अब कौन प्रोवाइड करेगा ये भी दोस्तों बताइएगा। कैसा लगा आज का ये वीडियो, बहुत ज़्यादा मेहनत सी लगी है दोस्तों वीडियो बनाने में, तो लाइक से ज़रूर करिए और कमेंट ज़रूर करिए दोस्तों। मिलते हैं फिर इसके अगले इन्फॉर्मेटिव टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू गाइज़।